स्वागत है आपका हमारे इस YouTube channel Yojna gyan4u में, जहां हम आपके लिए सरकार द्वारा लाई गई नई नई योजनाएं, उनकी अपडेट और sarkarinaukari के बारे में जानकारी देते हैं। आज हम लेके आए हैं हज़ारों पेंशनरों के लिए एक बड़ी अपडेट है। कईयों के लिए बुरी खबर है और कईयों के लिए अच्छी खबर भी हो सकती है। पंद्रह जनवरी से पहले आपको ये पूरे काम करवाने होंगे, तभी आपके खाते में pension की रकम आएगी, वरना नहीं आएगी। इसकी पूरी प्रोसेस हम जानेंगे इस वीडियो में। क्योंकि सरकारी योजनाओं का लाभ लेने के लिए राज्य सरकार ने प्रमाणीकरण अनिवार्य कर दिया है। आधार अपडेट कराने के बाद बैंक में केवाईसी भी कराना अनिवार्य है, तभी उनके खाते में pension की राशि जाएगी। निगम मुख्यालय और जोन ऑफिस के लोक सेवा केंद्रों में आधार अपडेट करवा सकते हैं। उत्तर प्रदेश के हजारों पेंशनरों के लिए महत्वपूर्ण खबर है। यूपी सरकार ने महिला कल्याण विभाग के अधीन संचालित पति की मृत्यु उपरांत निराश्रित महिला pension योजना के लिए आधार का प्रमाणीकरण अनिवार्य कर दिया है। ऐसे में जिन पेंशनरों ने अब तक प्रमाणीकरण की प्रक्रिया पूरी नहीं की है, वे पंद्रह जनवरी तक करवा लें, अन्यथा राशि ट्रांसफर नहीं हो पाएगी। हाथरस में सत्ताईस हज़ार छः सौ अट्ठानवे लाभार्थियों में से बाईस हज़ार नौ सौ सतानवे में से आधार प्रमाणीकरण करवा लिया है, लेकिन कल चार हज़ार सात सौ एक का होना बाकी है। जो निराश्रित महिलाएं विधवा pension का लाभ ले रही हैं, वह पंद्रह जनवरी तक आधार का प्रमाणीकरण करवा ले, वरना उनकी pension का पैसा अकाउंट में नहीं पहुंचेगा। Pensioners bank passbook, Aadhaar card तथा मोबाइल नंबर के साथ नज़दीकी जन सुविधा केंद्र तथा निजी इंटरनेट द्वारा एकीकृत सामाजिक pension पोर्टल पर लॉगिन करते हुए अथवा जिला पर प्रोबेशन कार्यालय के कमरा संख्या एक में उपस्थित होकर प्रमाणीकरण करवा लें, अन्यथा उनकी pension बंद हो जाएगी। हाथरस के जिला प्रोबेशन अधिकारी का कहना है कि उत्तर प्रदेश शासन स्तर ने महिला कल्याण विभाग के अधीन संचालित निराश्रित महिला pension योजना के तहत pension पाने वाले लाभार्थियों का आधार प्रमाणीकरण की प्रक्रिया में तेजी लाने के निर्देश दिए गए हैं। इसके लिए पंद्रह जनवरी लास्ट डेट है। जिन पेंशनरों की प्रक्रिया पूरी नहीं है, उनकी pension रोक दी गई है। जब तक आधार प्रमाणीकरण नहीं कराया जाएगा, तब तक pension का भुगतान नहीं किया जाएगा। यूपी के अलावा छत्तीसगढ़ में भी आधार अपडेट न होने के कारण दुर्ग जिले के इकतीस हज़ार तीन सौ निन्यानवे pension धारकों को तीन महीने की pension अटक गई है, क्योंकि सरकारी योजनाओं का लाभ लेने के लिए राज्य सरकार ने प्रमाणीकरण अनिवार्य कर दिया है। आधार अपडेट कराने के बाद बैंक में केवाईसी भी कराना अनिवार्य है, तभी उनके खाते में pension की राशि का आहरित होगी। निगम मुख्यालय और जोन ऑफिस में लग रहे शिविर में भी आवेदन कर सकते हैं। आधार अपडेट कराने के लिए मोबाइल लेकर जाना जरूरी है। ओटीपी आएगा और जानकारी अपडेट कर ली जाएगी।
आधार अनिवार्य, कलेक्टर के निर्देश जारी। बता दें कि बीते महीनों में भी समाज कल्याण विभाग ने आधार अपडेट मामले में सूचना सभी कलेक्टरों को दी थी। सूचना के बाद कलेक्टर ने सभी निकायों में अधिकारियों को पत्र लिखा और सभी नगरीय निकायों तथा जनपद पंचायतों से कहा है कि ऐसे pension हितग्राही जिनका आधार कार्ड दस वर्ष से पहले बना और दस वर्ष से पहले अपडेट हुआ हो, उनका आधार कार्ड अपडेट कराया जाए। आशा करते हैं कि आपको हमारी इस वीडियो से काफ़ी जानकारी मिली होगी और आप जल्द ही पंद्रह तारीख से पहले ही अपना आधार कार्ड अपडेट करवा लेंगे और केवाईसी करवा लेंगे ताकि आपको pension लेने में असुविधा ना हो। और ऐसी जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक और शेयर करें। धन्यवाद।